स्टूडेंट्स कैसे हैं आप सब? उम्मीद करती हूँ आप लोग अच्छे होंगे। आज आपकी worksheet नंबर फोर्टी फोर आई है, इसे अच्छे से लेबल कीजिए, डेट डालिए, क्लास, सब्जेक्ट, अपना नाम, अपने टीचर का नाम लिख लीजिए। आज हम लोग पढ़ने वाले हैं नेचुरल इंडिकेटर अराउंड अस, है ना। तो अब देखिए इंडिकेटर्स किसे कहते हैं, पहले हम ये जानेंगे। तो लिखा है special type of substance which are used to test whether substance is acidic और बेसिक आर कॉल्ड इंडिकेटर्स. यानी कि वो चीज़ें, वो सब्सटेंस जो ये यूज़ करके बताते हैं टेस्ट के थ्रू कि कोई भी चीज़ वो नेचर में एसिडिक है या बेस है, यानी अम्लीय है या क्षारकीय है, ठीक है, ये कहलाते हैं आपके indicator. But how these do so, यानी वो ऐसा कैसे करते हैं, तो बोलते हैं by changing their colour in a solution containing an acid और बेस सब्सटेंस। यानी कि जो इंडिकेटर होते हैं वो अपने रंग को क्या करते हैं, बदल देते हैं जब हम उन्हें किसी सॉल्यूशन में डालते हैं तो, ठीक है। अब यह देखते हैं नेचुरल इंडिकेटर किसे कहा जाता है, तो बोलते हैं नेचुरली ऑकरिंग सब्सटेंस, यानी वो सब्सटेंस जो हमें नेचुरली मिले हुए हैं, which are used as indicator are called natural indicators. और उसे हम लोग, अ, नेचुरल इंडिकेटर्स के रूप में यूज़ कर सकते हैं, तो उन्हें ही हम लोग क्या बोलते हैं, नेचुरल इंडिकेटर्स बोलते हैं। अब यहाँ पे देखिए आपको एग्जाम्पल के लिए दिए गए हैं, फॉर एग्जाम्पल टर्मरिक यानी कि हल्दी, है ना, लिटमस ये जो लिचन से बनता है आपका, चाइना रोज़ यानी कि गुलड़, है ना, उसकी पत्ती, ठीक। चलिए आगे चलते हैं। यहाँ देखिए आपको एसिड रेन के बारे में भी बताया गया है, तो बोलते हैं the acid rain becomes acidic. Acid rain जो होती है वो एसिडिक होती है क्योंकि carbon dioxide, sulphur dioxide and nitrogen dioxide, यानी ये तीन आपकी गैसेस कौन सी, कार्बन डाइऑक्साइड, सल्फर डाइऑक्साइड और nitrogen dioxide, which are released into the air as pollutant, यानी कि ये हवा में घूमती रहती हैं फ्रीली एक प्रदूषक तत्व की तरह, है ना। डिसॉल्व इन एयर ड्रॉप्स और रेन ड्रॉप्स, और यही क्या करती है, ये रेन ड्रॉप्स पानी की बूंदों में घुल जाती हैं, फॉर्म द कार्बोनिक एसिड, और फिर क्या करती है, कार्बोनिक एसिड, सल्फरिक एसिड और नाइट्रिक एसिड बनाती है, ठीक है। Acid rain can cause damage to buildings, historical monuments, plants and animals, यानी कि जो आपके एसिड रेन होती है वो आपके, अ, हर चीज़ को ख़राब कर रही है, डैमेज कर रही है बिल्डिंग्स को, या हिस्टोरिकल मोनूमेंट्स है। आप जानते हैं कि ताजमहल ख़राब हो रहा है, है ना, येलो हो रहा है वो, प्लांट्स और एनिमल्स, तो इन सबको ये क्या करती है, नुकसान करती है। अच्छा, अब हम लोग लिटमस को पढ़ लेते हैं कि लिटमस क्या है, तो बोलते हैं अ नेचुरल डे, ये एक नेचुरल डाई है। क्या बोलते हैं, it is the most commonly used natural indicator, ये बहुत कॉमनली यूज़ किया जाता है एज अ नेचुरल इंडिकेटर।
ठीक है, ये दो कलर का होता है, एक होता है आपका रेड, एक होता है आपका ब्लू। कैसे होता है चलिए पढ़ते हैं। तो यहाँ बोलते हैं it is extract from lichen, ये लीचन से निकलता है, जैसा कि अभी आप ऊपर यहाँ देख के आ चुके हैं। ठीक है, it has colour purple colour in distilled water. अगर कोई डिस्टिल्ड वाटर है, नॉर्मल वाटर है, तो उसमें यह पर्पल कलर का रहेगा। It is available in the form of a solution as well as strip form paper. अब बोलते हैं अच्छा ये जो है आपका ये आपको सॉल्यूशन के रूप में भी अवेलेबल है और एक पेपर स्ट्रिप के रूप में भी अवेलेबल है। अगर आपके स्कूल्स खुल रहे होते तो ये ये वाला एग्जाम्पल, तो ये वाला जो एक्सपेरिमेंट है तो टीचर्स कम से कम करके दिखाती ही है, है ना, तब आपको और अच्छे से समझ में आता। These strips are known as litmus paper, और इसी स्ट्रिप को हम लोग क्या कहते हैं, लिटमस पेपर कहते हैं। Litmus paper is of two types. Litmus paper दो प्रकार के होते हैं, red litmus and blue litmus. बोलते हैं when blue litmus is added to acidic solution it's turn to red. ठीक है, कहते हैं कि अगर आप ब्लू लिटमस को किसी एसिडिक सॉल्यूशन में डालेंगे तो वो लाल में बदल जाएगा। लेकिन एक चीज़ ध्यान रखिएगा, ब्लू लिटमस को अगर आप बेस में डालेंगे, है ना, तो उसका रंग चेंज नहीं होगा। सेम ऐसे ही अगर आप when red litmus is added to base, अगर आप रेड लिटमस में बेस को ऐड करते हैं, सॉल्यूशन is turn blue, है ना, स्ट्रिप है या सॉल्यूशन है जो भी है वो ब्लू कलर में टर्न हो जाएगा। लेकिन अगर रेड लिटमस को आप एसिडिक में डालते हैं, यानी एसिडिक सॉल्यूशन में डालते हैं, तो उस सॉल्यूशन का कलर चेंज नहीं होगा। नेक्स्ट नंबर पे आता है टर्मिक। टर्मिक कहते हैं हल्दी को, बोलते हैं it's change it colour from yellow to red in base solution but remain yellow in acidic solution. कहते हैं कि अगर बेस सॉल्यूशन होगा तो ये येलो से रेड हो जाएगा, लेकिन अगर एसिडिक सॉल्यूशन है तो ये येलो ही रहेगा, इसका कोई भी कलर चेंज नहीं होगा। एक चीज़ और ध्यान रखिएगा कि ये जादू वादू दिखाते हैं ना लोग, तो उसमें वो इसी चीज़ का इस्तेमाल करते हैं, है ना। घड़ी साबुन है, ये जादू आज आप लोग भी अपने घर में कर सकते हैं, लेकिन आज तो बहुत सर्दी, आज नहीं करेंगे, गर्मियों में करेंगे। जो घड़ी साबुन होता है ना, जिससे मम्मा कपड़े और बर्तन वगैरह धोते हैं, घड़ी साबुन हाथ, एक घड़ी साबुन का पानी घोल के रखिए और थोड़ी सी हल्दी लीजिए, उसमें डाल दीजिए, देखिएगा वो पानी रेड हो जाएगा, है ना। अब यहाँ देखिए चाइना रोज़ की बात करें गुलहड़ की, तो बोलते हैं China rose indicate turns acidic solution in dark pink, है ना। यानी अगर कोई एसिडिक सॉल्यूशन होगा तो ये डार्क पिंक कलर में यानी मजेंटा कलर में चेंज हो जाएगा और बेसिक सॉल्यूशन में ये ग्रीन कलर का ही रहेगा। ठीक है, अब उम्मीद करती हूँ तक अच्छे से सब क्लियर हो गया होगा। क्वेश्चन पढ़ लेते हैं। First question is what are natural indicator. Natural indicator किसे कहते हैं?
देखिए आप इसका आंसर यहाँ से लिख सकते हैं naturally occurring substance which are used as indicator are called natural indicator ठीक है, यानी वो सब्सटेंस जो नेचुरली अवेलेबल है और उनको इंडिकेटर के रूप में यूज़ करते हैं, वो नेचुरल इंडिकेटर कहलाते हैं। सेकंड देखिए, ये आपका सेकंड के दो पार्ट है, दोनों आपके फिलअप ऐसे बोलते हैं China rose indicate turn base solution तो क्या हो जाएगा? बेस सॉल्यूशन में चाइना रोज़ किस कलर में चेंज होगा? ग्रीन में, है ना? इसी तरह से लिखा है, और टर्मरिक कौन से कलर में चेंज होगा? तो ये हो जाएगा येलो टू रेड, है ना? चलिए हम आंसर देखते हैं इसका। अब इसका आंसर यहाँ से लिखेंगे कि भाई रेड लिटमस जो है वो एसिडिक सॉल्यूशन में कोई भी तरह का चेंज नहीं लाएगा, ठीक है? लेकिन वहीं रेड लिटमस को अगर आप बेस सॉल्यूशन में डालेंगे तो वो ब्लू में चेंज हो जाएगा। अगला क्वेश्चन का what change do you observe on red litmus paper आप कौन से चेंज को ऑब्जर्व करोगे लाल लिटमस पेपर पे जब उसमें एसिडिक डालोगे या बेसिक सॉल्यूशन डालोगे? तो चलिए इसका आंसर देख लेते हैं। तो आप चाइना रोज़ के बारे में लिखेंगे China rose indicate turn base solution to green तो इसका आंसर ग्रीन हो जाएगा और इसमें आप लिखेंगे turmeric change its colour from yellow to red ठीक है? तो दोनों आंसर भी हो जाएँगे आपके। लास्ट आपको दिया गया फिलअप है ये the three main gases that cause acid rain तीन मेन गैसेज हैं जो एसिड रेन को करती हैं तो कौन कौन सी चलिए इसका आंसर देख के वीडियो फिनिश करते हैं। आप इसका आंसर लिख सकते हैं the three main gases are cause acid rain तो क्या हो जाएगा? Carbon dioxide sulphur dioxide and nitrogen dioxide ठीक है? तो तीनों फिलअप हो जाएँगे, आप लोग कर लेंगे। चलिए तो आज की वीडियो को हम ये ख़त्म करते हैं। आज की worksheet में बस इतना ही। अगर आपको हमारी वीडियो पसंद आई हो तो प्लीज़ इसे लाइक और शेयर करें। अगर अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें। Thank you for watching.